आपने वो गाना तो जरूर सुना होगा, हम तुम एक कमरे में बंद हो और चाबी खो जाए। बट क्या हो अगर इस कमरे में कोई तीसरा आ जाए, दरवाजे से नहीं दीवार से आर पार। वो जिसके पास ब्लैक मैजिक करने की पावर है, काला जादू करने वाला राक्षस। क्यों सोचकर डर लग रहा है ना? चलो फिर डर से मुलाकात करवाती हूँ। आ जाओ, कमरे में लॉक करना है आपको सिर्फ दो घंटे के लिए। वश, कल मैंने इस फिल्म को देखा और यकीन मानिए शायद चार पांच दिन मुझे अकेले सोने में डर लगेगा। अब भूत नहीं है, गलत मत समझो, इस फिल्म की कहानी ही असली भूत है, जिसको देखकर सिर्फ एक ख्याल दिमाग में आएगा, ये फिल्म किसी के दिमाग में आई कैसे। फटाफट यादों में वापस जाके वो एक फिल्म ढूंढो आप जिससे सबसे ज्यादा डर लगता है आज तक। ढूंढ लिया, अब चैलेंज है मेरा, आज जो मैं फिल्म बता रही हूँ वो उस डर से भी ज्यादा भयानक होगी। शर्त लगाते हैं, ठीक है। कहानी शुरू होती है एक फैमिली ट्रिप के साथ जिसकी मंजिल है प्यारा सा फार्म हाउस। दौड़ेंगे, भागेंगे, स्विमिंग करेंगे, ऐश करेंगे और क्या। लेकिन अचानक से फार्म हाउस की घंटी बजती है और यहाँ पे कहानी में पांचवा कैरेक्टर एंट्री मारता है। गेस्ट भगवान होता है, बड़े बूढ़े बचपन से बताते हैं, लेकिन ये वाला केस थोड़ा सा अलग है। भगवान की जगह शैतान आया है। इसके पास अजीब सी पावर है वशीकरण की। बोले तो जैसे हम रिमोट से टीवी कंट्रोल करते हैं, ये सिर्फ अपनी बातों से इंसान का दिमाग कंट्रोल कर सकता है। और इसका पहला शिकार घर की जवान बेटी, जिसको अपने इशारों पे नचा रहा है ये अब। और इस लड़की का पहला मिशन जानते हो क्या है? अपने छोटे भाई को जान से मारना, खत्म कर दो। वैसे हाँ, अगर मम्मी पापा बीच में आने की गलती करते हैं जो वो किए बिना रह नहीं पाएंगे, तो लड़की को साफ साफ ऑर्डर है, जो चाकू इसने हाथ में पकड़ रखा है वो बिना सोचे समझे डायरेक्ट पेट के अंदर जाना चाहिए मम्मी पापा दोनों के। आर पार होगा तो और बढ़िया। क्या सोच रहे हैं, इस मुसीबत से पीछा छुड़ाने का कोई रास्ता नहीं है? एक है ना बॉस, खुद अपनी मर्जी से अपनी खुशी से मम्मी पापा को अपनी बेटी इस राक्षस को दान करनी पड़ेगी हमेशा के लिए। एक हाथ से लड़की को विदा करिए और दूसरे में अपने बाकी परिवार की जिंदगी बचा लीजिए। एकदम सिंपल ऑफर है। अभी जो आप फील कर रहे हो ना, वो सिर्फ दस परसेंट है उस डर का जो इस फिल्म को देखते वक्त महसूस होगा आपको। पूरे शरीर में खून दौड़ने लगेगा घबराहट से। ये जो सवाल है ना आपके दिमाग में, फिल्म के एंड में होगा क्या, कौन बचेगा, कौन मरेगा और ये बंदा आखिर है कौन और ऐसा कर क्यों रहा है, यही चीज फिल्म की सबसे बड़ी ताकत है। एकदम हटके डिफरेंट टाइप का कॉन्सेप्ट सोचा गया है, एकदम ब्रूटल, कोई फिल्टर नहीं। जितना भयानक आप सोच सकते हो उससे भी बुरा होने वाला है कुछ अंदर। हिम्मत चाहिए ऐसी फिल्म बनाने के लिए प्लस देखने के लिए। Hiten Kumaar, इनका चेहरा आप जिंदगी में कभी भूल नहीं पाओगे इस फिल्म को देखने के बाद, वादा है मेरा। ऐसा विलन कैरेक्टर जो रियल लाइफ में डरा के रख देगा आपको, राक्षस इस शब्द को शक्ल दी है इन्होंने। और यकीन मानिए फिल्म का जो क्लाइमैक्स है ना, उसमें आप पागल होकर नाचने लगोगे। मतलब ऐसी एंडिंग किसी भी फिल्म की शायद आपने आज तक नहीं देखी होगी, कभी सोच नहीं सकते कि ऐसा होगा। हम लोगों ने ये जो गलतफहमी दिमाग में बिठा रखी है कि अच्छी फिल्म बनाने के लिए पचास सौ करोड़ का बजट होना बहुत जरूरी है, वश जैसी मूवीज उस बात को जोरदार तमाचा मारती हैं। अगर कहानी बढ़िया है और बाकी सबसे अलग है तो बजट गया तेल लेने, content is the king boss. Proud feel होता है ये देखकर कि गुजराती सिनेमा में ऐसी चीजें बन रही हैं, क्रिएटिविटी की कोई लैंग्वेज नहीं होती, हैंड्स प्रूव्ड। जानकी फिल्म की सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है और भरोसा करिए एक सेकंड भी आप इनसे नजरें हटा नहीं सकते। ब्रिलियंट एक्टिंग, हर एक सीन इतना नेचुरल बना दिया इन्होंने कि देखते वक्त अंदर से ऐसा फील होगा कि ये हमारे साथ भी हो सकता है रियल लाइफ में। खतरनाक परफॉर्मेंस। अभी सलमान भाई के स्टाइल में सिर्फ एक बात बोलूंगी आपको, खुद पे एक एहसान करिए और इस फिल्म को जल्द से जल्द देख डालिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.